सो गाइस ये देख लो, आज हमारे सामने खड़ी है पाँच लाख निन्यानवे हज़ार की निसान की magnite का आपका सबसे बेस वेरिएंट visia, जिसमें कि आपको फीचर्स अदर ब्रांड के जो बेस मॉडल हैं उससे आपको ज़्यादा फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। और जो प्राइस है पुराने वाले Nissan magnite से, उसमें आपको एक रुपया का भी बढ़ोतरी नहीं देखने को मिलेगा। और साथ साथ जो पुराने वाले Nissan magnite आते थे उससे और इसमें आपको फीचर्स बहुत ही ज़्यादा एड ऑन कर दिया गया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस गाड़ी का डिटेल्ड बैकग्राउंड रिव्यू देने वाला हूँ। क्या कुछ प्राइस पड़ जाता है, इंटीरियर कितने अच्छे देखने को मिलते हैं, एक्सटीरियर में आपको क्या क्या दिया गया है और साथ साथ पुराने वाले Nissan magnite और इसमें क्या क्या बदला गया है, हर एक कुछ के बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अभी फ़िलहाल आपको पता होगा कि फेस्टिव सीजन भी चल रहा है, तो क्या कुछ ऑफर मिल जाता है इस गाड़ी में, वो भी मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ अच्छे से बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले इसके फ्रंट प्रोफाइल के साथ शुरुआत किया जाए तो आप डिज़ाइन देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छे देखने को मिलेंगे। और जो पुराने वाले Nissan magnite आते थे उससे इसका जो ग्रिल है टोटली आपको चेंज कर दिया गया है। आपको टोटली ग्लॉसी ब्लैक कलर के साथ आपको ग्रिल देखने को मिलेगा। हनी कॉम का आपको यहाँ पे डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। बीचों बीच देखो तो आपको यहाँ पे निसान का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा और साइड में देख सकते हो जहाँ की आपको टोटली क्रोम के यूज़ देखने को मिलेंगे, जिससे जो ग्रिल है उसका चौड़ाई आपको ज़्यादा फील होने वाला है। जस्ट नीचे आओगे तो नीचे वाला एक ग्रिल देख सकते हो जो कि पुराने वाले से आपको टोटली चेंज कर दिया गया है। दोनों साइड देखोगे तो आपको यहाँ पे जगह छोड़ा गया है। इसके टॉप मॉडल में जाओगे तो यहाँ पे आपको फॉग लैंप मिल जाएगा, बट एसेसरीज के रूप में आप यहाँ पे भी फॉग लैंप को लगा सकते हो। हेडलाइट सेक्शन की ओर आओगे तो यहाँ पे देखो हेलोजन बल्ब के साथ आपको इंडिकेटर मिल जाएगा, पायलट लैंप भी दिए गए और फुल्ली हेलोजन बल्ब के साथ आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर लाइट भी देखने को मिलता है। नीचे में देखो ए पार्ट जो कि यहाँ पे भी आपको टोटली क्रोम के यूज मिलेंगे, बट टॉप मॉडल में आपको यहाँ पे डीआरएल का पॉइंट देखने को मिल जाएगा। साइड प्रोफाइल की ओर आओगे तो सबसे पहले आप यहाँ पे इसका व्हील देख सकते हो, कोई भी आपको यहाँ पे एलॉय व्हील नहीं मिलता, स्टील रिम दिया गया है। साथ साथ सबसे बेस मॉडल है जिस वजह से आपको यहाँ पे कैप भी नहीं दिया गया है। और जो टायर का साइज़ है जो कि आपको one ninety five sixty R sixteen inches के साथ इसमें आपको स्टील रिम देखने को मिलेंगे। सीएट का इसमें आपको टायर मिल जाता है। साइड का आप क्लाइडिंग देख सकते हो जहाँ की आपको कुछ कट्स भी देखने को मिलेंगे। टोटली रफ ब्लैक कलर में दिया गया है। फेंडर पे ही आपको यहाँ पे इंडिकेटर मिल जाता है और इस जगह पे आपको Nissan magnite को भी मेंशन किया गया है। ओ आर बी एम आप यहाँ पे देख पाओगे, टोटली आपको रफ ब्लैक कलर में दिया गया है। इसे आपको हाथ से ही फोल्ड करना होगा और हाथ से ही इसे आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। अगला अपडेट आप यहाँ पे देखोगे जो कि इसके डोर हैंडल में किया गया है, जो कि बेस मॉडल में आपको टोटली क्रोम के साथ आपको यहाँ पे डोर हैंडल दे दिया गया है। यहाँ पे देख लो जहाँ की आपको 40 लीटर के आपको टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाएंगे। और गाड़ी के आप रियर प्रोफाइल की ओर आओगे तो यहाँ से आप इसका डिजाइन देख सकते हो। सबसे ऊपर में आओगे तो इस जगह पे आपको स्पॉइलर दिया गया है, जिससे प्रीमियमनेस है पीछे का और लुक है वो आपका बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलेगा।
हाई माउंट स्टॉप लैंप आपको यहाँ पे दिया गया है। बेस मॉडल है जिस वजह से आपको ना ही आपको यहाँ पे डिफॉगर मिलता है, वाशर, और ना ही आपको वाइपर के यहाँ पे यूनिट देखने को मिलेंगे। इस जगह पे देख लो बीचों बीच जहाँ की आपको निसान का ब्रांडिंग मिल जाएगा और यहाँ पे आपको क्रोम के साथ आपको magnite को भी मेंशन किया गया है। टेल लाइट आप यहाँ पे देख सकते हो जहाँ की आप इंडिकेटर मिल जाता है, रिवर्स लैंप मिल जाएगा और ये आपका स्टॉप लैंप दिया गया है। फुली एलईडी का आपको यहाँ पे इस जगह पे सेटअप देखने को मिलेगा। नीचे में आओगे तो इस जगह पे आपको टोटल चार पार्किंग सेंसर भी देखने को मिलेंगे और यहाँ पे आपको नंबर प्लेट के लिए दो हेलोजन बल्ब के लाइट और साथ साथ आपको यहाँ पे दोनों साइड रेड कलर के दो पीस आपको रिफ्लेक्टर दिए गए हैं। बूट स्पेस को मैं आपको चेकआउट कराऊं तो यहाँ पे आपको मैग्नेटिक बटन देखने को मिलता है। इसे आप जैसे ही ओपन करोगे ये आप इसका बूट स्पेस देख सकते हो। आपको 336 लीटर के इसमें आपको बूट स्पेस देखने को मिलेंगे। बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा बूट स्पेस मिलता है। नीचे आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा डीप रखा गया है जिसे दो तीन लगेज आप आराम से रख सकते हो। उसके बावजूद भी अगर आपका बूट स्पेस कम पड़ रहा है तो जो पुराने वाले जो Nissan magnite आते थे उसका जो सीट है जो कि आपको सिक्सटी फोर्टी में नहीं मिलता था, बट अभी आप देखोगे जो कि पीछे वाला सीट को आप सिक्सटी फोर्टी में आप स्प्लिट भी कर सकते हो और अपना बूट स्पेस को आप बढ़ा पाओगे। इधर आप इसके जस्ट नीचे देख सकते हो जहाँ की आपको स्पेयर व्हील को भी रखा गया है जो कि वही आपको स्टील रिम के साथ ही देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो जो कि आपको दोनों ही साइड आपको हुक मिल जाता है, कोई भी आपको पार्सल ट्रे के ऑप्शन इस वाले वेरिएंट में नहीं देखने को मिलेंगे। और गाइज अभी आप देखोगे जो कि इसके मैं पीछे वाले सीट पे आ चुका हूँ और दोनों जो सीट है वो मैं अपने हिसाब से एडजस्ट किया हुआ हूँ। चाहे आप यहाँ पे स्पेस देख लो, लेग रूम देख लो, थाई सपोर्ट देख लो और आप यहाँ पे हेडरूम देख लो, बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छे देखने को मिलेंगे। मेरे हाइट से अगर आपका हाइट ज़्यादा है तो भी आपको हेडरूम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, आराम से आप यहाँ पे बैठ सकते हो और ख़ास करके तीन आदमी को बैठने में भी सच कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। और सीट देखोगे जो कि आपको टोटली फैब्रिक के साथ दिया गया, डुअल टोन कलर का आपको यहाँ पे यूज़ देखने को मिल जाएगा। कुशन भी आपको यहाँ पे अच्छे देखने को मिलेंगे। पहले आपको यहाँ पे तीन सीट बेल्ट नहीं देखने को मिलते थे, बट आपको यहाँ पे थ्री पॉइंट आपको सीट बेल्ट दे दिया गया है जो कि आपको आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट के साथ मिल जाता है। और बीचों बीच देखोगे जो कि आपको बेस मॉडल में आर्मरेस्ट मिल रहा है दो कप होल्डर के साथ, और साथ साथ आपको यहाँ पे मोबाइल रखने के लिए भी जगह मिल जा रहा है। बेस मॉडल में बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। और साथ साथ आप यहाँ पे देखोगे जो कि आपको बेस मॉडल में ही पीछे वाला जो हेडरेस्ट है जो कि आपको एडजस्टेबल ही देखने को मिल जाता है। और सबसे ऊपर आप यहाँ पे देखोगे जो कि आपको पीछे में केबिन पे एक हेलोजन बल्ब के लाइट दिए गए और इधर आपको ग्रैब हैंडल और उस साइड भी आपको ग्रैब हैंडल देखने को मिलेगा। गाइस ड्राइवर सीट पे चलूँ तो सबसे पहले आप इसका डोर ट्रिम देख सकते हो जो कि आपको टोटली ब्लैक कलर में ही देखने को मिलेंगे। बट अच्छी बात यहाँ पे ये है कि आपको बेस मॉडल में ये जो पार्ट है जो कि आपको टोटली कुशन के साथ मिलता है, सॉफ्ट टच के साथ दिया गया है। यहाँ पे देखो व्हाइट कलर के आपको स्टिचिंग भी देखने को मिलेंगे। इनसाइड डोर हैंडल आपको टोटली मैट ब्लैक कलर में दिया गया है। चारों ही पावर विंडो के आपको यहाँ पे कंट्रोल मिल जाएंगे, लॉक करने के लिए दिया गया है, कुछ स्पेस मिल जाता है और नीचे में आपको यहाँ पे बोतल होल्डर भी दिए गए हैं। स्पीकर लगाने के लिए आपको जगह मिलता है क्योंकि इसमें अभी फिलहाल कोई भी स्पीकर का सेट नहीं दिया गया है। सीट की ओर आओगे तो इसका जो सीट है ये भी आपको बकेट फिट में देखने को मिलेगा, डुअल टोन कलर में मिलता है। सिर्फ आप इसे आगे पीछे कर सकते हो, रिक्लाइन करने के लिए आपको यहाँ पे कंट्रोल मिल जाएगा, बट आपको इसमें हाइट एडजस्टेबल नहीं देखने को मिलेगा। इधर आप देख लो जहाँ की आपको ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने के लिए दिया गया है और साथ साथ आपको यहाँ पे हेडलाइट लेवलर के कंट्रोल दिए गए हैं। और गाइज अभी आप देखोगे जो कि इसको मैं ड्राइवर सीट पे आ चुका हूँ। सबसे पहले आप इसका डैशबोर्ड देख सकते हो जो कि आपको ऑल ब्लैक में देखने को मिल जाएगा। आपको कहीं भी सॉफ्ट टच तो नहीं मिलते हैं, बट आपको टोटली मैट ब्लैक कलर का आपको यहाँ पे यूज़ देखने को मिल जाएगा। और बेस मॉडल से ही इस गाड़ी में आपको छः एयरबैग स्टैंडर्ड देखने को मिलेंगे, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। साथ साथ इसमें आपको ABS, EBD, traction control, हर एक फीचर्स इस गाड़ी में आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप सबसे पहले इसका स्टीयरिंग देखोगे, कहीं भी आपको लेदर रेप तो नहीं मिलता है, बट इसके चारों ओर देखोगे आपको यहाँ पे सिल्वर कलर के यूज मिलेंगे। बीचों बीच आपको निसान का लोगो मिल जाता है। इसमें आपको यहाँ पे एयरबैग का ब्रांडिंग मिल जाएगा और ये आपका हॉर्न के लिए जगह दिया गया है, अच्छा सा आपको साउंड मिल जाएगा। और इसका जो स्टीयरिंग मिलता है जो कि आपको सिर्फ टिल्ट एडजस्टेबल के साथ दिया गया, टेलीस्कोपिक नहीं देखने को मिलेंगे। इधर आप देख लो जो कि आपको हेडलाइट के कंट्रोल दिए गए और इधर आपको वाइपर के कंट्रोल दिए गए हैं जो कि आपको मैनुअली ही करना पड़ेगा। इधर आप देखो जहाँ की आपको दो एसी बैंड देखने को मिल जाएगा। इसके चारों ओर देखोगे तो आपको यहाँ पे सिल्वर कलर के यूज़ देखने को मिलेंगे। कोई भी आपको यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं दिया गया है, या इसे आप बाहर से लगा सकते हो। साथ साथ ये जो बटन है जो कि आपको हज़ार लाइट ऑन ऑफ करने के लिए, बूट को रिलीज करने के लिए आपको यहाँ पे फिजिकल बटन देखने को मिलेंगे। मैनुअल में आपको यहाँ पे एसी मिल जाएगा, उसका आपको यहाँ पे कुछ कंट्रोल दिया गया है। इस जगह पे आपको डिसेंट स्पेस मिल जाएगा। साथ साथ नीचे देखोगे आपको यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दिया गया है और यहाँ पे भी आपको डिसेंट सा स्पेस मिल जाता है। ये आप इसका मैनुअल ट्रांसमिशन देख रहे हो जो कि आपको 5 गियर के साथ मिल जाता है। रिवर्स गियर भी आपका यहीं से लगने वाला है। इस जगह पे आ जाओ जहाँ की आपको हैंड ब्रेक मिलता है जो कि आपको क्रोम के साथ मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको दो कप होल्डर मिलेंगे जहाँ की आपको डिसेंट स्पेस और इस जगह पे भी आपको स्पेस मिलता है। आर्मरेस्ट इसमें आपको नहीं देखने को मिलेंगे। इधर आप देख लो जहाँ की आपको ग्लव बॉक्स दिया गया है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा स्पेस मिलता है। डीप में आपको यहाँ पे जगह मिल जाएगा। ऊपर में आओगे तो इधर आप देख लो को ड्राइवर साइड बेस मॉडल में आपको यहाँ पे वैनिटी मिरर मिल जाता है। साथ साथ आपको टिकट होल्डर भी दिए गए हैं। इधर आप ड्राइवर साइड आ जाओ जहाँ की आपको टिकट होल्डर देखने को मिल जाएगा। इधर देख लो जो कि बेस मॉडल में आपको IRVM जो मिलता है जो कि आपको मैनुअल एडजस्टेबल के साथ दिया गया है। और बीचों बीच आपको यहाँ पे दो आपको हेलोजन बल्ब के आपको लाइट भी देखने को मिल जाएंगे। और गाइज यहाँ से आप इसका MID देख सकते हो जो कि आपको सेमी डिजिटल में मिलता है। बीचों बीच में आपको यहाँ पे डिजिटल पार्ट दिया गया है और दोनों साइड देखोगे जो कि आपको एनालॉग पार्ट मिलता है। इधर तो आपको टैकोमीटर मिल जाएंगे, इधर आपको फ्यूल गेज शो करने वाला है। काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे इंडिकेटर मिल जाता है और बीच में आपको स्पीडोमीटर मिलेंगे। सीट बेल्ट का जो वार्निंग है वो आपको वहाँ पे शो कर जाएगा, ओडोमीटर आपको शो करने वाला है। यहाँ पे देखो जो कि आपको ट्रिप 1 भी शो कर रहा है और इसे टॉगल करने के लिए आपको ए बटन दिया गया है। इसे जब दबाओगे तो ए आप देख लो जो कि आपको ट्रिप बी में चला जाएगा। फिर से दबाओगे तो आपका रेंज क्या है गाड़ी का वो आपको शो करने वाला है। इंस्टेंटेनियस माइलेज क्या दे रही है गाड़ी वो भी आपको बताने वाली है। एवरेज क्या दे रही है वो आपको यहाँ पे शो करेगा। साथ साथ आपका फ्यूल का जो यूज्ड है मतलब कि आप कितना पेट्रोल खत्म किए हैं वो भी आपको यहाँ पे शो करने वाला है। आगे दबाओगे जहाँ की आपको एवरेज स्पीड क्या है गाड़ी का वो आपको मिल जाएगा और सर्विस का जो इंटरवल है वो आपको यहाँ पे शो करने वाला है। और यहाँ पे फिर से देख सकते हो जो कि आपको बेस मॉडल में सेट टायर प्रेशर, मतलब कि अब टायर प्रेशर है वो आप यहाँ से सेट कर पाओगे, जब भी कम होगा वो आपको यहाँ पे इंडिकेट कर देने वाला है। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा फीचर्स है। तो इतना कुछ आपको इसके एमआईडी में फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। सो गाइस ये कुछ रहा इस गाड़ी के रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन थे और जो भी बदलाव किए गए थे वो सब कुछ मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। इसमें आपको 1.0 लीटर का आपको नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, जो कि आपको 72 PS का पावर और आपको 96 न्यूटन मीटर का एक गाड़ी आपको टॉर्क देने वाली है। साथ साथ इसमें आपको टर्बो पेट्रोल इंजन भी देखने को मिल जाएगा, उसमें आपको पावर ज़्यादा देखने को मिलेंगे। माइलेज मेरे हिसाब से देखा जाए तो आप आराम से 18 से 20 किलोमीटर पर लीटर का आप माइलेज आराम से निकाल सकते हो। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप गाड़ी को कितने अच्छे से चलाते हो। और अब हम लोग बात करते हैं कि इसके ऑफर के बारे में, जो फिलहाल आपको फेस्टिव सीजन में मिलने वाला है। फिलहाल देखा जाए तो ये गाड़ी है जो कि आपको टोटली न्यू लॉन्च है, इस वजह से आपके लिए एक सैड न्यूज़ है, क्योंकि इसमें अभी फ़िलहाल कोई भी आपके लिए ऑफर नहीं दिया गया है। और जो ऑन रोड प्राइस पड़ता है हमारे नियर सिटी शोरूम रांची में, जो कि आपको 6.95 लाख रुपीज़ रखा गया है। शोरूम का जो भी डिटेल है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मैंने कहा जिस गाड़ी के रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन थे इसके डिटेल रूम में वो सब कुछ मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। कन्फ्यूजन हो तो आपको सब कमेंट करके पूछ सकते हो और साथ साथ आप मैं इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर पाओगे। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, thanks for watching.